Continue now. After relation between A and R we have to write a note here. ठीक है, तो ये नोट में क्या हम लिखेंगे, देखो कुछ बातें होती हैं जिसे आपको हमेशा जानकारी में होना चाहिए कि जितने भी एफसीसी में जितने भी कॉर्नर एटम होते हैं वो एक दूसरे को टच नहीं करते। क्यों? क्योंकि फेस का जो सेंट्रल एटम होता है वो उन चारों को एक लिमिट डिस्टेंस पर रखता है। तो इसी को हम लोग लिख सकते हैं कि आ, क्या लिखोगे, always remember, always remember that in FCC unit cell, in FCC unit cell the corner atoms do not, do not touch each other because of, because of the central atom. Central atom which is present on the face. Okay, ये तो हमारा हुआ एक इम्पोर्टेंट नोट। अब आगे हम नेक्स्ट पॉइंट पर बात करते हैं और वो हमारा है पैकिंग फ्रैक्शन। क्या है? पैकिंग फ्रैक्शन। तो देखो पैकिंग फ्रैक्शन का फॉर्मूला तो पहले ही आप लोग देख चुके हो, same formula we have to apply here. Packing fraction is equal to Z multiplied by volume of one atom upon volume of unit cell. ठीक है, अब Z की वैल्यू कितनी होती है, 4 होती है, और मल्टीप्लाइड बाई अब वन एटम का वॉल्यूम आपको पता है कितना होता है, फोर अपॉन थ्री पाई, और आर क्यूब की जगह हम लिख सकते हैं अभी जो रिलेशन हमें मिला था A upon two root two का होल क्यूब, और वॉल्यूम ऑफ यूनिट सेल कितना होता है, ए क्यूब। जब आप इसको सॉल्व करते हो तो आपका आंसर आता है 0.74। अब ये जो 0.74 आंसर आया ये आपका क्या हुआ, पैकिंग फ्रैक्शन। तो यहाँ से आप फाइंड आउट कर सकते हो percentage occupied space क्योंकि ये तो हमारा पैकिंग फ्रैक्शन हो गया, तो परसेंटेज ऑक्यूपाइड स्पेस कितना होगा, तो 100 मल्टीप्लाइड बाय 0.74 कितना हो जाएगा, 74% हो जाएगा। ठीक है, अब जब ऑक्यूपाइड स्पेस हमें पता चल गया तो हम यहाँ से पता कर सकते हैं void space, percentage void space, और वॉइड का मतलब क्या होता है, एम्प्टी स्पेस, एम्प्टी। तो वॉइड स्पेस कितना हो जाएगा, 100 minus 74 is equal to 26% होगा। ठीक है, अब ये हमारा वॉइड स्पेस है। क्वेश्चन एक आता है कि हम पैकिंग फ्रैक्शन क्यों निकालते हैं। पैकिंग फ्रैक्शन से हमें ये पता चलता है कि how, how closely are they these atoms pack together, और इससे हमें उसके मेल्टिंग पॉइंट पता कर सकते हैं, उसकी डेंसिटी पता कर सकते हैं। So packing fraction is most important, is that. तो अब अगर हम बात करें नेक्स्ट पॉइंट की, तो नेक्स्ट पॉइंट हमारा होता है nearest neighbours and distance. Nearest neighbours and distance. ठीक है, चलो अब इस पर थोड़ा सा हम लोग एक दृष्टि डालते हैं। इसके लिए एक डायग्राम बनाएँगे और इन सारे कॉर्नर्स को हम अटैच कर देते हैं क्यूब, क्योंकि हम क्यूबिक यूनिट सेल पढ़ रहे हैं। Atoms are present here 1 2 3 4 5 6 7 and 8, और ये किस टाइप का होगा, प्रिमिटिव। ठीक है, अब बात करते हैं हम किसी फेस सेंटर्ड यूनिट सेल की। तो फेस सेंटर्ड में हम एक यहाँ पर एक एटम को कंसीडर करते हैं। ठीक है, अब चलो अब डिस्टेंस पता करते हैं। यहाँ से ये डिस्टेंस कितना होगा, ये डिस्टेंस होगा हमारा ए अपॉन, सॉरी, ए अपॉन रूट टू। क्यों? क्योंकि यहाँ से लेकर और यहाँ तक का टोटल डिस्टेंस, टोटल डिस्टेंस यहाँ से और यहाँ तक का टोटल डिस्टेंस ये कितना होगा, रूट टू ए होता है। ठीक, और ये डिस्टेंस यहाँ से और यहाँ तक का डिस्टेंस कितना होता है, ये ए होता है। आप जानते हो ये भी ए होगा, ये भी ए होगा, इस तरह से। अब अगर हम बात करें कि कोई एक फेस सेंटर्ड यहाँ पर सेंटर्ड है, ठीक है, यहाँ पर, तो ये तो डिस्टेंस हो गया ए, ये डिस्टेंस कितना हो गया, रूट टू ए हो गया, sorry A upon root two, A upon root two हो गया। तो बताओ यहाँ से लेकर और यहाँ तक का डिस्टेंस, ये डिस्टेंस कितना होगा, ये डिस्टेंस हो जाएगा root three A upon two.
Root three upon two A. ठीक है, अब अगर रूट थ्री ए, देखो हमारे पास चार वैल्यू है, एक वैल्यू क्या आया, A, A upon root two आया, एक वैल्यू क्या आया, रूट टू ए आया, एक वैल्यू क्या है, ए है, और एक वैल्यू क्या है, root three upon two A. ठीक है, अब अगर इसकी हम बात करें तो इसकी वैल्यू कितनी होती है, one sorry root two A, इसकी वैल्यू कितनी होती है, one point four one four A. इसकी वैल्यू ये ए ज्यों का त्यों है, इसकी वैल्यू कितनी होती है, ये वैल्यू हमारी आएगी अबाउट वन पॉइंट टू ए के लगभग आएगी। ठीक है, तो इसमें देखना होता है कि कौन सबसे ज़्यादा नज़दीक होता है, तो सबसे ज़्यादा नज़दीक कौन है, A upon root two, this one, this. तो इसके लिए हम एक छोटा सा चार्ट ड्रॉ करते हैं जिसमें, जिसमें फर्स्ट होता है हमारा type of, type of neighbours, फिर डिस्टेंस और फिर number of neighbours. Type of neighbours में हमारा फर्स्ट है फर्स्ट टाइप, फर्स्ट टाइप ये कितने डिस्टेंस पर होगा, ए अपॉन रूट टू पर होगा, और टोटल नंबर कितने होंगे, ट्वेल्व होंगे। सेकंड कितना होगा, सेकंड टाइप ये होगा हमारा ए डिस्टेंस पर होगा और इसमें टोटल नंबर कितने होंगे, सिक्स होंगे। और एक और होगा हमारा थर्ड, तो थर्ड टाइप हमारा कितने पर होगा, थर्ड टाइप नेबर कितने डिस्टेंस पर होगा, root three upon two A distance पर होगा, और इसमें नंबर ऑफ नेबर्स कितने होंगे, तो देखो फर्स्ट में कितने आएँगे थ्री, और टोटल नंबर, टोटल अटैच कितने होते हैं, शेयर्ड कितने होते हैं, eight, means three multiplied by eight we get twenty four. ठीक है, ओके, थैंक यू।